Hi guys, welcome to Sizzling Tea. तो सबा का व्लॉग देखते हैं कि क्या किया है इसने। तो शुरुआत करती है, फ्रेंड्स हम उठ गए हैं। फ्रेंड्स देखो इस बार तो हमने मॉर्निंग की शुरुआत अपने रूम से करी है फ्रेंड्स। और आज हमने बोला था कि हमें कहीं जाना है बहुत दिनों से, यानी कि दो महीने से हम घर में बैठे हैं प्रेग्नेंट होने की वजह से, और इसलिए आज हम बाहर जाएंगे। और बाहर किस लिए जाएगी वो भी बताते हैं। बाहर इसलिए जाएगी क्योंकि इसका थर्ड मंथ का स्कैन है, स्कैन होना है तो डॉक्टर के पास तो जाना ही है। और इसको एक कोलैब आया है और इसको अब डर हो गया है कि कोलैबोरेशंस पे नहीं पहुंचे तो भैया वो लोग पूछना बंद कर देंगे, इनकम आना बंद हो जाएगी, सनी पे भरोसा है नहीं। और जिसको अच्छा खासा फ्री का पैसा मिल रहा हो ना, अचानक से इनकम कम होने लगे तो उसको टेंशन आई जाएगी कि भैया मेरा तो जायदाद लुट जाएगी, मेरा तो इज्जत भी कम हो जाएगी, मेरे को तो जो सब मिल रहा है ना वो सिर्फ पैसे के दम पे मिल रहा है, तो वो मैं कैसे जाने दूँ। अब प्रेग्नेंट है या जो भी है, चल पड़ो जी अपना बांध के साफा। तो ये मैडम जी सो कॉल्ड हिजाब बांध के जाने की तैयारी में है और बोलती है फ्रेंड्स हमने रिजा से कपड़े मंगवा लिए हैं। तो सोचो ये रिजा से नीचे से कपड़े मंगवा रही है। मैडम जी ने ऑर्डर किया होगा कि भैया मेरे को कपड़े दे जाओ। वो बेचारी रात को एक रात पहले दो बजे तक इसके कमरे में बैठी हुई थी, फिर नीचे जाके सोई होगी और वही वो काले कपड़ों में काली फ्रॉक में तीन चार दिन से घूम रही थी। सनी आया था, सनी पहले बोलती सनी ना रेस्टोरेंट से गई है तो हमें तो निकलना जल्दी था फ्रेंड, रेस्टोरेंट का जरूरी काम भी तो करना होता है ना, नहीं तो वो बंद हो जाएगा। तो रेस्टोरेंट से जब वापस आया है तो अरे सालू तुम तैयार नहीं हुए? अरे फ्रेंड्स हम सनी फ्रेंड हम तैयार हो गए हैं, बस अपना मुंह लाल करना बाकी रह गया है, देखो मैं मुंह लाल कर रही हूँ। इसने इतना लीपा पोती की अपने मुंह पे, जिसको लग रहा होगा कि मैंने तो भाई दो महीने से घर में बैठी हूँ बिना लीपा पोती करे तो मैं अपना मुंह बंदर जैसा तो बना लूं, तो इसने अपना पूरे मुंह पे टेंट वेंट लगा दिया। कहती है मेरा बैग ढूंढ दो। सनी चढ़ के बेड पे इसका पर्स ढूंढ रहा है। वैसे तो इतने सारे पर्स खरीदती थी ये, कहाँ गए सारे पर्स? जब इसने अपना कैबिनेट सा खोला, इसके अंदर तो थोड़े बहुत दो चार पिचके हुए से पर्स मिले एकदम लो क्वालिटी टाइप के। कहाँ गया तुम्हारा गुची वाला जो भाभी जी ने दिलाया था? तो I mean नकली गुची। तो यहाँ पे पर्स के सनी कहता है नहीं ये कहती है कि मेरे ना ड्रेस से मैचिंग नहीं कर रहा सनी, फिर फिर दिखेगा नहीं, ये वाला नहीं चाहिए वो वाला नहीं चाहिए। भाई तुम भैया बड़ा हाई फाई फैशन सेंस है तुम्हारी, ड्रेस से मैचिंग और जूते चप्पल से मैचिंग। सनी कहता है कोई बात नहीं बेटा तुझे नया दिला दूंगा। भाई कैसे लोग हैं, तुम कहीं जाने के लिए रेडी हो रहे हो, तुम्हें पर्स चाहिए, पर्स समझ नहीं आ रहा है तो पहले तुम पर्स खरीदने जाओगे और फिर तुम आगे रेस्टोरेंट में खाना खाने जाओगे। वाह वाह, स्लो क्लैप, अकल के दुश्मन लोग हैं। उसके बाद ये रेडी हो जाती है अपना लाल मुंह करके, सनी मैं कैसी लग रही हूँ, उस पर कंप्लेन भी कर रही थी, रिजा ने कपड़े प्रेस नहीं किए फ्रेंड्स, देखो कपड़े प्रेस नहीं है भैया, हम तो बहुत बड़े सेलिब्रिटी हैं, हम तो सारे दिन गमछों में गंदे सड़े हुए कपड़ों में चार चार दिन पड़े रहते हैं, लेकिन जब हमें बाहर जाना है तो हमें अय्याशी लग जाती है, हमें फिर कपड़े प्रेस करके पहनने होते हैं जो कि दूसरों से काम करवाते हैं अपना।
बाहर निकलती है, बाहर इनका जो घर का रेनोवेशन कर रहा है वो बंदा आया होता है, कुछ पेंट वेंट के बुकलेट्स दिखाता है कि ये पेंट, और मैं हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ इस मोटी बुद्धि को ना कुछ समझ नहीं आ रहा होगा, ये जबरदस्ती खड़ी हो जाती है ब्लॉग बनाने के चक्कर में। सनी तुम शूट कर लो, मैं इसके सामने खड़ी हो जाती हूँ, वो बता रहा है ऐसा कलर वैसा कलर ये अभी ले आएंगे। सनी कहता नहीं भाई नहीं आज नहीं जा सकते, आज तो मुझे मैडम को लेके जाना है, हमारा तो कोलैब आया हुआ है और बहुत जरूरी काम है, नहीं तो इस हमारे पैसे कम हो जाएंगे, हम नहीं जा सकते। तो वो ये हाँ ये वाला कलर वहाँ लग जाएगा, वो वाला कलर, कुछ भी बोले जा रही है। ये बंदा भी समझ गया भैया इनको ब्लॉग बनाना होता है, थोड़ा सा एक्टिंग करनी पड़ेगी तो मेरी दुकान चलती रहेगी। पूछते कब तक हो जाएगा, वो बोलता है भाई ऐसा है मिड जैन तक तो हो जाएगा, किचन तुम्हारी दिसंबर तक कर दूंगा। कि नहीं किचन की क्या जरूरत है फ्रेंड्स, किचन में तो हमें कुछ काम करना ही नहीं है। और भैया तुम ना पंद्रह दिसंबर की पंद्रह जनवरी भी छोड़ो, तुम तो फिफ्टींथ जून जुलाई कर लो तो भी चलेगा। वैसे भी अभी मैं प्रेग्नेंट हूँ, मुझे तो नीचे ही पड़े रहना है, मुझे थोड़ी करना है अपने घर में कुछ भी रहना खाना, मुझे बस बेडरूम चाहिए सोने के लिए, अपने कंफर्ट जोन में रहने के लिए, बाकी तो मैं नीचे पड़ी रहूंगी, तो मुझे कोई जल्दी नहीं है घर को रेनोवेशन कंप्लीट कराने की। सनी इसको ऐसा लग रही है बेटी बहुत दिनों बाद जा रही है मेरी बेटी, तो मेरी प्यारी बेटी। सनी मेरा पेट दिख रहा है, थोड़ा सा कैमरा एंगल चेंज कर सनी, तुझे पूरे टाइम यही दिखना देखना पड़ेगा कि मेरा पेट ना दिखे। भाई सारी दुनिया को पता चल तो चुका ही है अभी, लेकिन फिर भी मुझे थोड़ी तो और एक्टिंग करनी है ना। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, सब लोग पूछ रहे हैं मुझसे और मैं बता नहीं रही हूँ सनी, लेकिन मैं ब्लॉग रोज डाल रही हूँ, हिंट सारे दे रही हूँ, लेकिन मैं मुँह से नहीं बोलूंगी। मेरी पब्लिक भी पागल है, इतने खुशी से मरे जा रही है फ्रेंड्स कि तुम प्रेग्नेंट हो ना, कौन कौन चाहता है सबा प्रेग्नेंट हो, कौन कौन किस किस को लगता है सबा दीदी प्रेग्नेंट है। फ्रेंड्स बहुत मजा आता है ऐसे कमेंट्स पढ़ के, मेरी तरह सब गवा रहे हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं अकेली दुनिया में ऐसी नहीं हूँ। ये लेके चल पड़ती है रिजा और रेहान को, भले ही संडे हो, और इसने कहा कि हम लोग जा रहे हैं एक रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट जा रहे हैं फ्रेंड, रेस्टोरेंट। और फिर ना हमारा बहुत मन था, हम बहुत दिन से बाहर नहीं निकले थे, वो तो डॉक्टर ने स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दे दी थी कि दो महीने तक घर से बाहर नहीं निकलना। और फिर मैं आपको पता है कितनी मुश्किल होती है, मुझे तो घर में रहने का बिल्कुल मन ही नहीं करता है फिर, और हम बहुत बोर हो जाते थे फ्रेंड। फिर हमने जैसे तैसे निकाला क्योंकि फिर हमारी शादी ना टिक पाए, फिर सनी भाग जाए, फिर क्या फायदा है। हमारी अम्मी ने भी कहा देखो संभल जाओ, बड़ी मुश्किल से एक मिला है मौदा का, अभी ये भी चला गया ना फिर पैसे लेके बैठ ही रहना, कोई नहीं मिलेगा तुम्हें, बड़ी मुश्किल में एक मिला है बेवकूफ सा जो तुम्हारे आगे पीछे नाचे जा रहा है, फिर हमारे सर पे बैठ जाओगे, चुपचाप घर में रह के बच्चा पैदा कर लो। तो इसलिए फिर फ्रेंड हम रुक गए थे। अच्छा ये रिजा रेहान को ले जा रही है, मैंने जैसे कहा ये दोपहर में निकली है, इसने बोला है कि फ्रेंड हम जा रहे हैं रेस्टोरेंट में और हमने ना कुछ खाया भी, इन लोगों ने कुछ खाया भी नहीं है। इसने साफ बोला इन लोगों ने कुछ खाया भी नहीं है। पीछे उनके ड्राइवर भैया बैठे हुए हैं एकदम लास्ट में, सोचो पीछे बेचारों को बिठा दिया।
और यहाँ पे इस पिक्चर में मेरी नजर पड़ी है मैडम जी के लिए, जिनको हर आधे घंटे में भूख लग जाती है, उनके लिए एप्पल्स वगैरह या कोई भी फ्रूट काट के रखा गया है। रिजा काट के लाइए, दो काट के अपना डब्बे में भर के कि हर पंद्रह मिनट बाद मैडम जी को क्रेविंग हो जाएगी ना, रिजा मुझे छील के दे दो, मेरे हाथ में दे दो, रिजा मेरा हाथ थक जाएगा, मेरे मुंह में ही दे दो, हाँ पकड़ के रखो मैं चबा रही हूँ अभी। तो वो वो वाला काम करने के लिए इसने रिजा को फ्रूट कटवा के अपने साथ पीछे बिठवाया है कि भैया मैडम जी को क्या पता किस मौके पे भूख लग जाए। तो सोचो, आप सोचो कि बच्चों ने कुछ नहीं खाया था, लेकिन ये तो खा पी के ठूस ठास के आई होगी और अपने साथ फ्रूट भी मंगवा के ले, मतलब लेके आई है। और यहाँ पे रिजा इतनी मतलब अब तो इतनी ज्यादा इस ओवरवेट लगती है ना इस ब्लॉग में, इतनी ज्यादा ओवरवेट लगी है कई जगह कि आ, मतलब इरिटेशन होने लग जाए इंसान को। और कहीं ना कहीं इसकी भी गलती अब नहीं है, है भी और नहीं भी है। बात करते हैं इस पे, जैसे कहते हैं हमें ना कब से आने का मन था लेकिन अब आए हैं, ये सब डायलॉग सिखाए गए हैं। कोलैबोरेशन अभी आएगा तो अभी आए हैं, हो सकता है पंद्रह बीस दिन पहले आए, इसने बोला कि नहीं मैं तो प्रेग्नेंट हूँ, मैं तो जा नहीं सकती, मेरा मन तो बहुत है आने का, खाने का, ठूसने का, बट फ्रेंड रेस्टोरेंट वाले भैया फ्रेंड मेरे को ना थोड़े दिन और रुक जा, मैं आऊंगी अपनी पूरा मौदा मंडली लेके। उन्होंने बोला कि भाई मौदा मंडली को नहीं खिला पिला सकते, इतना स्पॉन्सर नहीं करेंगे, एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट है। अच्छा हम चारों का तो कर देना, हाँ चारों का कर देंगे, दो जने आओगे तो बेटर है। नहीं देखो ऐसा है फिर हमें शूट कौन करेगा, हमें तो आदत है हाथ भी ना हिलाने की, फिर हम रोमांटिक रील कैसे बनाएंगे सनी के साथ, तो चारों का फ्री कर दो। उन्होंने बोला हाँ चारों का फ्री कर देंगे। यहाँ रेस्टोरेंट में उतरते ही सनी कहता पता नहीं क्या खाने को मिलेगा, कहीं घास फूस ना मिले, मेरे मतलब का खाना मिल जाए, यानी कि हाँ भैया मुर्गा बकरा तुम्हारे मतलब का खाना मिल जाए, और या फिर तुम्हारे मतलब का गुटखा उटका छेनी गुटखा ये सब मिल जाए साथ में, है ना, वही है ना तुम्हारे मतलब का, घास फूस नहीं मिलेगा। मतलब सोचो ये मेंटालिटी है, ये घास फूस बोल रहा है। और रेस्टोरेंट में आ गए तो सबा महारानी जी के तो नखरे, भाई चला नहीं जा रहा उससे, एक हाथ से कोई और पकड़ेगा उसे, दूसरे हाथ से कोई और पकड़ेगा, दुपट्टा पांच सौ बार इसने ठीक किया है, गले में लपेट रही है कभी, मतलब इस टाइम तो बिल्कुल बाल्ड ही लग रही थी वो, बस ऐसे मासूम कली बनी हुई है, दुनिया की पहली और आखिरी प्रेग्नेंट औरत हो, दुनिया में क्या अजूबा पैदा करने वाली हो भाई। अंबानी की औलाद के होते हैं ना, अंबानी की औलाद जैसे लिटरली कहते हैं ना कि भैया बहुत ही रॉयल फैमिली का कोई एक बच्चा पैदा होने वाला है, तो उसके आगे पीछे सब लोग लग जाते हैं कि भैया कुछ गड़बड़ा नहीं हो जानी चाहिए, वो हाल है इसका तो ऐसा। यहाँ आ गए ब्लैबर ऑल डे, भैया इसको ब्लैबर का मीनिंग भी नहीं पता होगा। नहीं फ्रेंड्स हम ब्लैबर ही तो करते रहते सारे दिन, हम करते रहते लेकिन हमें पता नहीं ब्लैबर का मीनिंग क्या होता है। अब ये जगह इसके घर से खुशामदीद से, मैंने ये भी गूगल मैप पे भी देख लिया क्योंकि एड्रेस तो ब्लैबर का आ ही जाता है ना, दस किलोमीटर दूर थी। जो होता है ना कि प्रेगनेंसी में बोलते हैं इनिशियल स्टेजेस में, स्पेशली हाई रिस्क प्रेगनेंसीज में, कि you have to take bed rest या you have to rest at home, you don't have to go out. वो इसलिए बोला जाता है कि भाई झटके वटके ना लग जाए, ट्रैफिक में घूमोगे फिरोगे, सड़कों में गड्ढे वड्ढे होते हैं, अचानक से कार पे ब्रेक लगाने की जरूरत पड़ जाए तो बॉडी पे कोई हार्म ना हो, राइट।
भाग दौड़ नहीं करो, तुम आराम से घर में रहो, क्योंकि इनिशियल फर्स्ट थ्री मंथ्स थोड़े से रिस्की हो सकते हैं। भैया मैडम जी को लगा आ तीन महीने हुए कंप्लीट, स्कैन कराने जाना है, तो फटाफट अभी तो ठूसम ठुसाई करेंगे, तो अब दस किलोमीटर होता है दो, दो किलोमीटर। सनी हमारा कहती है मेरा अपना रेस्टोरेंट देखे भी बहुत दिन हो गए, मुझे दिखा लाओ मेरा रेस्टोरेंट, मेरा रेस्टोरेंट, सनी का रेस्टोरेंट नहीं मेरा रेस्टोरेंट। तो खुशामदीद होके आए थे ये लोग। अब यहाँ पे पूरा खड़े होके फोटो शूट कराए, घूम घूम के, ढक ढक के अपना पेट, हाथ पेट पे रख के बार बार। और यहाँ पे ना आजकल रेहान है ना कम्प्लीटली लॉस्ट फील करता है, उसको इसके ब्लॉग में जबरदस्ती ठूसा जा रहा है बहुत ज्यादा। और रिजा तो भैया लॉस्ट है ही, वो तो आजकल लॉस्ट ही है, इसका मुंह देखो कितना बड़ा हो चुका है और किसी को परवाह नहीं है, किसी को पूरे घर में परवाह नहीं है कि बच्चों के साथ क्या हो रहा है, हेल्थ के साथ, एजुकेशन के साथ, करियर के साथ, फ्यूचर के साथ क्या हो रहा है, कुछ नहीं। सनी मैं प्रेग्नेंट हूँ, मेरी चेयर खींचो, मुझे बिठाओ जैसे फिल्मों में दिखाते हैं ना। सनी भाई लगा हुआ गुलामी करने, भाई डेल्टा में कांड करके आया है, आगे पीछे तो घूमना ही पड़ेगा वरना तो फिर लात मार के भगा दिया गया। और एक्चुअली लात मार के भगा दिया गया नहीं, डांट के बेइज्जती करके भगा नहीं सकती है ये। इसके ऊपर इतनी डिपेंडेंट है कि ये इसको समझ आता है इसकी घर में कोई इज्जत नहीं है, इसको ये समझ में आता है, इतनी बेवकूफ नहीं है, इसको पता है माँ के घर में इसको कोई पसंद नहीं कर रहा है, इसको पता है भाई भाभी कोई इसे पसंद नहीं कर रहा है, इसको समझ आ चुका है कंप्लीटली कि पूरे दुनिया में एक सनी है जो फिर भी इसको मतलब मन मार के पसंद कर रहा है, बाकी सब टाइम पास के लिए फेस पे सिर्फ पसंद कर रहे हैं, बाकी कोई नहीं कर रहा है, इसे पता चल चुका है। तो सनी को तो इसे अपने पास रखना जरूरी है। तो सनी को, और सनी का तो ऑब्वियस एक ही मकसद है, पैसा। तो यहाँ पे सनी अपना स्कैन करके फोटो वोटो खींच रहा है, स्कैन करके मेन्यू नहीं पढ़ना आ रहा। और ये कहती है हाँ सबसे फनी बात, फ्रेंड देखो कितना अच्छा रेस्टोरेंट है और यहाँ पे ना प्री बुक कराना पड़ता है। प्री बुक, पूरा रेस्टोरेंट खाली पड़ा था भाई, दो लड़कियां किनारे में बैठी थी, इसके अलावा कोई नहीं था पूरे रेस्टोरेंट में। और काफी ऑक्यूपेंसी थी ठीक ठाक इसमें, ऊपर भी स्पेस है जब प्राइवेट पार्टीज होती है, देखो पीछे लड़कियां दिख रही है ना वो, और ये इतना बड़ा मुंह लगा के ग्लो फिल्टर विल्टर सारा अपना टिंट विंट लगा के, फ्रेंड बहुत अच्छा है, एम्बियंस बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है, देखो झूले हैं ऊपर, हम ऊपर प्राइवेट पार्टी हो सकते हैं, फ्रेंड हमें तो कोई पार्टी में बुलाता ही नहीं, लेकिन आप कर सकते हो। और फ्रेंड देखो हम प्रेग्नेंट है, हमें सीढ़ी तो चढ़ेंगे नहीं हम, लेकिन हम रिजा रेहान को इसीलिए तो लाए हैं, सब जगह भेज देंगे। और वो जब ऑर्डर कर रहे थे ना, तो ऑर्डर करने में वो काफी सारा सामान ऑर्डर कर रहे, रिजा देखो इतना सारा ऑर्डर कर रहे हैं, देखो इतना सारा ऑर्डर कर रहे हैं। अरे भाई तुम शांति रखो ना। आजकल तो मुझे लगता है रिजा ना, ना ही बोले ना, जैसे बहुत सारे लोग इस पे, इसके ब्लॉग पे कमेंट करते हैं कि सनी को मत बोलने दो, इरिटेटिंग लगता है। मैं कहती हूँ भाई रिजा को मत बोलने दो। अगर एक पांच साल की बच्ची ऐसे बोलेगी ना तो I can take it, but एक उन्नीस साल की लड़की इस तरीके से बोलेगी ना, इट्स हाईली इरिटेटिंग। मैं, मुझे लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होता है कि वो एक कंप्लीट सेंटेंस नहीं बोल पाती, बीच में खे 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 हंसना शुरू कर देती है और हर sentences do not make make any sense.
सनी रोमांटिक हो जाओ ना, देखो मैं कितना अच्छा रोमांटिक हो गया तुम्हें देख। Sunny I am very upset. क्या हो गया बेटी मेरी, क्या हो गया? और देखो पीछे चार आदमी खड़े, उन्होंने हमें पहचाना ही नहीं, हमें तो लगा था हम सबसे बड़े ब्लॉगर है, यूट्यूबर है, बहुत बड़े सेलिब्रिटी है। बेटा ऐसा है तुम्हें मीरा रोड के दो चार लोग पहचानते हैं, जहाँ तुम्हें अम्मा ले जाते हैं ना क्रॉफर्ड मार्केट टाइप एरिया में, वहाँ लोग तुम्हें पहचानते हैं। अभी अच्छे एरिया में अच्छे रेस्टोरेंट में तुम्हें कोई नहीं पहचानता, तो तुम अपने आप को इतना बड़ा सेलिब्रिटी मत समझो बेटा, ठीक है ना। मौदा में लोग थोड़े बहुत जानते हैं तुम्हें और तुम्हारे पूरे खानदान को जानते हैं, तो वो सब चलता है, लेकिन बाहर नहीं कोई जानता। अल्लाह कैसे बेइज्जती करते हो सनी तुम तो। यहाँ पे ऊपर जाके सारा शूट वूट कर लिया, झूले वूले दिखाए, उसके बाद रेहान को बोला भैया तो बाथरूम जा, पीछे से रिजा शूट कर रही है, सोचो बाथरूम तक अंदर तक जा रहा है, रिजा शूट कर रही है, फिर रिजा अपने फीमेल वाले बाथरूम में जा रही है, वहाँ वो शूट कर रही है, शीशे में रिजा दिख रही है। तो भैया पूरी वसूली की गई है बच्चों को ले जाके, ऐसा नहीं है। और ये पूरा कोलैब था भाई, कौन जाता है ये आज तक जिस भी रेस्टोरेंट में गई है उनके सबके बाथरूम और ऊपर नीचे छत और जितने भी इनके शैंडलियर्स है वो सब थोड़ी दिखाए। फ्रेंड एम्बियंस बहुत अच्छा है, एम्बियंस फ्रेंड एम्बियंस बहुत अच्छा है बेटा, तुझे एम्बियंस का मीनिंग पता है? एम्बियंस की स्पेलिंग ही बता दे, एम्बियंस बोलना है बस। और कोई ये जितने भी उनका स्टाफ था, ये स्टाफ ही था मोस्टली, कोई इनको भाव नहीं दे रहा था, कोई आके इनके साथ सेल्फी नहीं खिंचा रहा था, कोई इनके साथ ऑटोग्राफ नहीं ले रहा था, कोई इनको पूछ भी नहीं रहा था, और आई हाईली डाउट कि कोई इनको पहचानता भी होगा। खाना मंगा लिया, कहते फ्रेंड जब भी रेस्टोरेंट में जाते हैं अजीब अजीब नाम है, आपको तो पता है अंग्रेजी में हम सबका हाथ तंग है, हमें तो पढ़ना ही नहीं आता, ना प्रोनाउंस करना आता और ना फिर हमें समझ आता उनका मीनिंग। अब इन्होंने स्पेनिश वगैरह में नाम, इटालियन वगैरह में नाम लिख रखे थे आइटम्स के, ऑब्वियसली देसी लोगों को नहीं समझ आएगा unless you start going to this kind of restaurants, you will not understand what what is what. तो अब इनको भाई लोगों को मुश्किल हो गई। फ्रेंड हमने ना मार्गरेटा पिज्जा मंगा लिया, हमें पता है पिज्जा तो पिज्जा ही होता है, तो क्या ही मुश्किल हो सकता है उसमें, तो हमने पिज्जा, अब वो तो चलो ठीक है पिज्जा मंगा लिया, खाना देखना इतना सारा मंगाया इन्होंने, इतना बड़ा पिज्जा, चार लोग हैं, इन्होंने ये पोटैटो चाट वगैरह, चाट वगैरह, स्वीट पोटैटो चाट जो शकरकंदी की चाट होती है वो मंगाई, क्वांटिटी भी अच्छी खासी है। और ये यहाँ पे इन्होंने मंगाया फ्रेंच बर्गर, फ्रेंच सैंडविच वगैरह, तो फ्रेंच फ्राइज के साथ इन्होंने सैंडविच जो भी दिया, तो अच्छा खासा मतलब सैंडविच काफ़ी फीलिंग होगा आई एम श्योर। और जब रिजा का बर्गर आया, oh my god, burger was giant size burger. और रिजा कहती है अरे ये तो अच्छा हुआ कटा हुआ है, मैं आधा पैक करा लूंगी। और मुझे जो दया आई थी ना वो इस बात पे आई थी कि बच्चे भूखे आए हैं सुबह से, ठीक है, इनके घर में कुछ बना नहीं होगा, क्योंकि मैडम जी को अगर भूख नहीं है तो कुछ और नहीं बनता, और माता जी तो कुछ बनाते नहीं, तो रिजा की मम्मी है जो वो अपनी मर्जी से नहीं बना सकती है ना, अपनी मर्जी से कुछ निकाल के इनको बच्चों को खिला सकती है। तो बच्चे बेचारे भूखे आए होंगे, इन्हें ये भी नहीं पता कि घर जाके रात को कुछ मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि सब कुछ सबा के हिसाब से चलेगा। माता जी अपना फ्रिज खोलेंगे, कुछ समझ आया खा पी के सो जाएंगे, उन्हें घंटा फर्क नहीं पड़ता कि घर के तीन चार मेंबर है, उनको कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा है, बचा कुचा खाएं, बासी खाएं, खाएं ना खाएं, उनको कोई लेना देना नहीं है।
और आ, तो इनको लग रहा होगा भाई पता नहीं रात को मिलेगा, नसीब होगा नहीं होगा, तो खा लो जितना ज़्यादा से ज़्यादा ठूस सकते हो। तो इसलिए मैं कह रही थी कि इनकी जो हेल्थ है ना, रिजा इतनी ज़्यादा मोटी हो रही है, बीच में इसने ना वेट लूज किया था, अब फिर से क्योंकि ये हो रहा है ना, अब सबा प्रेग्नेंट हो गई है, रोज पकौड़े बनेंगे, रोज बढ़िया बढ़िया खाना कहीं से आएगा, बाहर से आएगा, रोज खुशामदीद का खाना खाएगा, ये खमीरी रोटी, ये चिकन, ये मटन, ये वो, आज मुझे बिरयानी खानी है। तो घर में पंद्रह आइटम तो नहीं बनाते ये लोग, मतलब पंद्रह तो चलो बहुत बड़ी बात है, दो तीन आइटम नहीं बनाते कि एक थोड़ा सा बना दे सबा के लिए, बाकी बाकी लोगों के लिए नहीं, एक ही बार कढ़ाई चढ़ेगी, पचास पकौड़े तल गए, उसी में से सब गुलगुले पकौड़े मंगौड़े सब खा लो, और एक ही बार भर के पतीला एल्यूमिनियम वाला बनेगा बिरयानी, दो दिन तक वही खाएंगे, भाभी जी के यहाँ भी पहुंचा देंगे। तो इनके यहाँ ये रिवाज है। तो अब बच्चे बेचारे करे क्या, तो उन्हें अब सोचो अगर किसी के पास एक स्केड्यूल हो, डिसिप्लिन लाइफ हो कि भैया लंच ब्रेकफास्ट डिनर होता है तो तमीज़ से खाएंगे। यहाँ तो भाई जो है बस खा लो ठूस लो। तो रेहान बेचारा फिर भी काफ़ी कंट्रोल करता है अपनी डाइट वगैरह, काफ़ी फिट है। बीच में बड़ा रोलू पोलू बच्चा हुआ करता था जब ये छोटा था तो, लेकिन रिजा ने तो मतलब गिव अप कर रखा है, अकल ही नहीं है। मैं तो कहती हूँ अब अकल भी नहीं है उसमें, अब थोड़ी बहुत उसकी भी गलती है और बहुत ज़्यादा तो बाकी सबकी गलती है। चलिए जैसे खा पी के कहते हैं हम पैक करा लेना, पार्सल करा लेना जब ये बचेगा। और जब बिल आया तो बिल जान पूछ के इसने ट्विस्ट करके दिखाया था। और फिर पहले भी कह रही थी फ्रेंड्स हम ही देंगे, हमारा तो बर्थडे मंथ चल रहा है, ये बर्थडे मंथ का भैया इनका नाटक नहीं खत्म होता, बर्थडे मंथ स्पेशल फील कराओ जी, हमें तो पता नहीं बर्थडे मंथ ना हो गया क्या हो गया। और बर्थडे मंथ में कहते कि हम ही पार्टी देंगे, ऐसा नहीं है कि तुम ही लोगों को हमें स्पेशल फील कराना है। और यहाँ पे दिखा रही है बेसिकली कि भैया चार हजार का बिल आया है और इन्होंने क्या क्या खाया देखिए, स्पाइसी वेज बर्गर, एक तो मिनरल वाटर वन सेवेंटी फाइव की, spicy veg burger five hundred twenty five, French sandwich, pizza margherita, pollo di picante, Hasselback sweet potato, Hasselback की स्पेलिंग गलत है, ई एक्स्ट्रा डाल रखा है इन्होंने। फ्रेंड्स वो भी हमारे जैसे ही है ना, हो सकता है। और black bean paneer with fries and all. So इतना सारा खा के जो भी है इन्होंने, रेस्टोरेंट भी ठीक ठाक एक्सपेंसिव ही लग रहा है मुझे, सस्ता तो नहीं लग रहा, चार हजार का बिल लेके आए हैं। अब थिंग इज यहाँ पे कहती है कि हम देंगे हम देंगे, सनी तुम नहीं दोगे हम देंगे। भैया अभी तो थोड़े दिन पहले कहा था नहीं सनी तुम्हारा और हमारा अलग अलग थोड़ी ना है, फ्रेंड्स हस्बैंड कमाए तो वाइफ की इनकम होती है, वाइफ की वाइफ कमाए तो हस्बैंड की इनकम होती है। अभी तो यहाँ बैठ के तेरा मेरा करने बैठ गई कि तुम दोगे और हम देंगे, मैं दूंगी और तुम दोगे। हाँ ये सब क्या ड्रामा है, भूल जाती है क्या अपने, मंदबुद्धि हो चुकी है बिल्कुल। नहीं फ्रेंड्स हम प्रेगनेंसी है ना, प्रेगनेंसी में ऐसा याददाश्त भी चली जाती है कभी कभी। तो फ्रेंड्स देखो यहाँ पे हमारे बाल दिख रहे हैं, आदिवासी तेल काम नहीं कर रहा, हमें भी हो सकता है हेयर ट्रांसप्लांट कराना पड़े। कैसा लग रहा है हमारे बाल, देखो थोड़े हल्के तो हो गए हैं, सबने कहा था प्रेगनेंसी में तो बहुत अच्छे हो जाते हैं लेकिन हो नहीं रहे। फ्रेंड्स ये देखो हमने सोचा कि हम बाहर निकले हैं तो अब पूरा वसूली करके घूम फिर के सारा मॉल वॉल भटक के शॉपिंग करके ही जाएंगे ना, घर घर में क्या करना है, वही सोफे वाले ब्लू वाले सोफे पे धसे रहना है। तो फ्रेंड्स देखो हमें ना लूज कपड़े पसंद है जिसमें हमारा पेट ना दिखे, और हमने पाँच हजार भी बार ना फाइव थाउजेंड टाइम इस व्लॉग में अपना दुपट्टा ठीक किया। फ्रेंड हम पूरे तीर कार में बैठ गए, दुपट्टा ठीक, दुपट्टा आ गए, दुपट्टा पीछे। फ्रेंड्स मुझे लगता है मेरे हा-, एक हाथ की एक्सरसाइज बहुत अच्छी होती है इसे ऊपर, ऊपर नीचे करने में दुपट्टा। अब ये ऊपर आके कहती है, लि-, लिफ्ट नहीं है, सीढ़ी से कैसे आऊंगी, सीढ़ी से नहीं, लिफ्ट मिल गई। बेसिकली पूरे टाइम चौबीस घंटे इसको यही दिखाना है भाई मैं प्रेग्नेंट हूँ। भैया सारी दुनिया को पता चल गया, जो जो तुम्हारा ब्लॉग देख रहा है, आप किसी को नहीं जानना, तो नहीं भी बताएगी, सीधा बच्चा पैदा कर देगी छह महीने बाद, तभी नो-, लोगों को नॉर्मल लगेगा। ये मॉल आ जाते हैं, मॉल में आके कहती है कि फ्रेंड्स हम ना रिजा रेहान के लिए एप्पल के शोरूम से कुछ छोटी मोटी चीज लेने आए थे। ये छोटी मोटी चीज क्या होती है एप्पल के शोरूम में? एप्पल के शोरूम में तो छोटी मोटी चीजें तो मतलब की चेन वगैरह, फोन कवर टाइप कुछ चीजें होती है, बाकी तो बड़ी बड़ी चीजें होती है, फोन, वॉच, एयरपॉड्स, ये सब तो कहती है। लेकिन बहुत भीड़ थी फ्रेंड्स, इसलिए हम ऐसे ही आ गए। इसको भीड़ कहते हैं भाई? ये कौन से एंगल से भीड़ है? ये तो आधा मॉल खाली लग रहा है, इससे मतलब चार गुना भीड़ तो मुझे लगता है जब मैं इंडिया में जाके किसी ऐसे रैंडम मॉल में घुस जाऊं तब होती है। ये किसी भी एंगल से भीड़ नहीं है, इसने फालतू की कहानियां गढ़नी होती है, इसे लगता है सारी दुनिया बेवकूफ है। और फिर जैसे मैं कहती हूँ कि अंट शंट कुछ भी दिखाओ, कुछ भी बोलो, कुछ भी चिपकाओ, व्लॉग काटो बेचो, वो वाला हाल है और बिक रहा है व्लॉग। तो वही है, जब तक बिकता है तो चल रहा है। फ्रेंड्स हम थक गए, फिर से हमने दो चार स्लाइस एप्पल के खा लिए, फिर हमने बैठ गए, फिर ना रेहान बेचारा मन मार के हमारे व्लॉग में आ रहा है, उसका मन तो कर रहा है मैं अपने दोस्तों के साथ जाऊं, और लेकिन फिर हमने थोड़ा जूस पी लिया। फ्रेंड भैया इसको तो ऐसा लगता है कि दो इंच जगह भी पेट में ना, बल्कि ईसोफेगस होती है ना, पूरी ईसोफेगस फूड पाइप जिसे बोलते हैं, पूरा भरा होना चाहिए गले तक कि भैया दो इंच भी खाली हो गया तो फटाफट भर लो। समझ नहीं है मुझे टॉपिक पे पहले भी बात करनी थी। रेहान है जैसे, अ, इतना बड़ा लड़का है, इतने बड़े बच्चों को ना अपनी बहन और जीजा के साथ फालतू की नौटंकियां करते हुए घूमना नहीं पसंद होता। इनको फ्रेंड्स के साथ घूमना पसंद होता है। उसका भी मन करता होगा मैं अपने फ्रेंड्स के साथ मॉल आऊं, घूमूं फिरूं, थोड़ा उनके साथ बैठूं, गप्पे मारूं, जैसा कि टीनेजर्स को होता है। तो इनको अलाउड है? नहीं है, बिल्कुल वो मुझे नहीं लगता अलाउड होगा, ना इनको ऐसे पैसे दिए जाते होंगे। दूसरा, किसी ने मुझे, अ, कमेंट में लिखा था, कहीं तो मैंने किसी जगह पढ़ा था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा, हो सकता है रेडिट पे पढ़ा हो, हो सकता है इन्हीं के कमेंट में कहीं पढ़ा हो, या हो सकता है मुझे किसी ने कमेंट लिखा हो। उसमें लिखा था कि रेहान को, अ, इतन-, ये लोग ना बच्चों पे बिल्कुल पैसा नहीं खर्च करते, सिर्फ एज अ कंटेंट बना के गुलाम बना के रखा हुआ है। इतने बड़े बच्चों को, अ, साइकिल तक भी नहीं है इसके पास। और तब मुझे स्ट्राइक हुआ कि जब सनी ने स्कूटी ली थी, सनी और सबा ने, और स्कूटी चला रहा था, रेहान तो कितना खुश हुआ था। उसने कहा था मैंने पहली बार चलाई है, पहली बार में चला ली, मतलब ठीक से बैलेंस वैलेंस कर लिया। साइकिल वाइकिल हो सकता है इसने बचपन में अपने फ्रेंड व्रेंड के यहाँ कहीं सीखी होगी, या मतलब देखा नहीं मैंने। तो इतने बड़े बच्चों के पास जनरली होती है कोई स्कूटी, बाइक, और इट डिपेंड्स ऑन अफोर्डेबिलिटी. अगर फैमिली अफोर्ड कर सकती है तो बाइक वाइक दिला देते हैं या स्कूटी वगैरह तो होती है, लेकिन इसके पास कुछ नहीं है। भैया फैमिली वाली जो कार आएगी, फैमिली में बैठ के जो इनका व्लॉग शूटिंग होती है ना, तभी इन बच्चों को आउटिंग मिलती है। उसके बाद सीधा घर में पड़े रहो, इधर से उधर, ऊपर वाले भाई के पास जाओ या नीचे बहन के पास पड़े रहो, या तो अपना कंबल ओढ़ के ब्लू वाला लेट जाओ, उसमें भी ताने पड़ेंगे, ये तो सारा दिन सोता रहता है। तो ये इनकी लाइफ है। और जब इनके व्लॉग शुरू, शुरू हुए थे ना, एकदम स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, तब मैंने देखा था कि रेहान बैडमिंटन वगैरह खेलता था, शायद कोचिंग क्लासेस लगवा रखी थी, स्केटिंग वगैरह भी घर में कभी कभार करता था। तब थोड़ा बहुत इनको जैसे होता है ना, प्यार मोहब्बत मिल भी जाता होगा या थोड़ा सा बेटर ट्रीटमेंट होता होगा। लेकिन जब से ये इनका व्लॉगिंग शुरू हुई है इन लोगों की, स्पेशली सबा की, मनी मेकिंग मशीन बन चुके हैं ये लोग बिल्कुल। इनका, इनके ऊपर कोई फोकस नहीं कर रहा है, इनके ऊपर कोई स्पेंड नहीं कर रहा है और बिल्कुल जैसे होता है ना, यूज़ कर रहे हैं इनको। यहाँ स-, आ, रिजा कार में पसरी होती है बिल्कुल फैल के, भैया साइज देख लो इसका, ये तो मुझे लगता है अम्मा से भी बढ़, बढ़ जाएंगी थोड़े दिन बाद। और ये सब रिजा तुम्हारा भी बर्थडे मंथ है ना, तुम्हें क्या एक्साइटमेंट है। और ये हाय सालों पे हमें तो अपने बर्थडे मनाने का कुछ भी नहीं मन है, मुझे तो सिर्फ आपका बर्थडे मनाने का ही मन होता है। सालों पे देखो ना, पिछले चार साल से यही तो कर रहे हैं, हर तीसरे दिन व्लॉग बनाओ, व्लॉग तो खैर रोज ही बनाते हैं, हर तीसरे दिन बलून लाओ, पाँच सौ बलून सजाओ, फिर केक लाओ, केक काटो, फिर बचा हुआ केक तीन दिन तक खाओ, और फिर वो बलून फोड़ो, फिर उनको झाड़ू लगाओ, साफ सफाई करो, फिर उसके बाद वह अगले हफ्ते भर फिर किसी का birthday bring in, anniversary bring in, माता जी का बर्थडे ब्रिंग इन, फिर किसी का सेलिब्रेशन दो मिलियन, चार मिलियन, पाँच सौ, पाँच सौ के, हज़ार के, वो सब चलता रहता है। फिर कोई सरप्राइज हो जाता है। तो सालों पे ये सब चल रहा है, तो मुझे अपना बर्थडे मनाने का क्या ही रह गया है। सालों पे आप ही लोग बर्थडे मना लो ना, वैसे भी आपका पूरा बर्थडे मंथ चलेगा, पूरे दिन पूरा महीना नौटंकी चलेगी सालों पे, इसी में मेरा भी हो जाएगा ना सालों पे। और किसी ने बताया कि कल जो रेड ड्रेस लाई थी ना, ये दिखा रही थी, वो मिंत्रा से पाँच सौ रुपये की है, साढ़े चार सौ या पाँच सौ रुपये की। तो उतनी एक ड्रेस दिला दी, उसमें बड़ा एहसान जता दिया, भैया हमने तुम पे एहसान कर दिया, तुम्हें कपड़े दिला दिए, अब तुम चू मत करो और चलते रहो। इस व्लॉग में दोपहर को निकले थे, पूरी रात तक यहाँ पे घूमते फिरते रहे हैं, यहाँ गए वहाँ गए, मॉल गए, और हाँ डॉक्टर के पास गए होंगे, I am sure hundred percent doctor के पास गए होंगे, स्कैन कराया होगा। अब आप सोचो डॉक्टर के पास गए हैं, स्कैन कराने में दोनों बच्चों का क्या काम, गायनिक के डिपार्टमेंट में रेहान का क्या काम। हो सकता है इन्होंने कार में छोड़ दिया या रेहान ने खुद ही शर्म में बोल दिया कि मैं कार में बैठा रहूंगा। अंदर जाओगे, वेटिंग टाइम होगा, डॉक्टर आएगी, वो सब चेकअप वेकअप करेगी, उसके बाद वो कंसल्ट करेगी, बात करेगी, एक डेढ़ घंटा लग सकता है, दो भी लग सकते हैं, लेकिन इनको परवाह थोड़ी है कि बच्चा बोर हो रहा है, ठंड है, गर्मी है, पसीने आ रहे होंगे, भूखा होगा, इन्हें कोई मतलब नहीं है किसी के इमोशन से, किसी की भूख प्यास से। तो बिठा रखा होगा, भैया बैठे रहो, पड़े रहो तुम यहाँ, जब मेरा काम हो जाएगा तभी तो इसके लिए फ्रूट व्रूट आए थे कि ब्रेकफास्ट करके आई होगी, आधे घंटे में भूख लग जाएगी, पंद्रह मिनट में इसको कुछ खाना पीना होगा, और बीच में हो सकता है और भी कुछ खाती पीती आई हो ये। तो इसने अपना पूरा सेट कर रखा है, मेरे को कहीं पे भी डिस्कम्फर्ट नहीं होना चाहिए। तो ये सुबह से निकल के स्कैन करा के फिर वो रेस्टोरेंट में दस किलोमीटर दूर रेस्टोरेंट गए हैं, वहाँ ठूसा होगा, तभी बच्चों ने सोच लिया होगा कि भैया खा लो, ठूस लो, और फिर घुमा घुमू के पूरा शॉपिंग कर करा के ये घर पहुंचे रात को।
ऑलरेडी चौबीस मिनट हो चुके हैं, मैंने देखा अरे यार ब्लॉग तो आधा ही हुआ है। खैर घर आके बोलती है फ्रेंड्स देखो ना हम जल्दबाजी में चले गए थे, सारा कमरा खाली ऐसे अस्त व्यस्त पड़ा है। उसके ना लिटरली सूट पड़े हुए थे बेड पे, सूट पजामे वगैरह ऐसे बेड पे। और सनी आता है और सनी एक टोपा पहन के, सनी कैसा लगा मेरा नया हिजाब? अरे बेटा ये तो बहुत प्यारा। सनी पका हुआ है, सनी को कोई इंटरेस्ट नहीं है उससे बात करने में। सनी के एक्सप्रेशन देख के आप बता सकते हो कि सनी कहता है भाई तू बस कर, माफ करना। और ये कैसी लग रही हूँ मैं, ऐसी लग रही हूँ मैं, वैसी लग रही हूँ मैं, हीरो के जैसी लग रही हूँ। सनी कहता है भैया तुझे मौदा की याद आ रही है, तुम्हें मौदा चलता है। सनी आप लेके नहीं जाते मौदा, आप लेके चलो ना। हाँ बेटा तुझे ले चलूंगा, सच्ची ले चलोगे, झूठ तो नहीं कह रहे। तो सनी का अभी मौदा जाना है। सनी अभी गया था लखनऊ और वहां उसके पिताजी के साथ इसकी रील है, माँ से शायद मिलके आया नहीं आया पता नहीं, हो सकता है मौदा गया भी ना हो, ये लखनऊ गया हो, लखनऊ में कोई शादी हो, वहां से अटेंड करके वापस आ गया, क्रिकेट विकेट खेल के, क्रिकेट की एक रील लगा रखी है इसने अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ। और अब ये जाएगा मौदा, क्योंकि इसके शायद कजन वजन की हो सकता है सैफी की शादी हो, जिसे गबरू बोलते हैं, जिसके साथ सबा का बड़ा प्यार मोहब्बत चलता था, तो वो उसकी भी शादी हो सकती है, किसी और की भी शादी है, तो एक आध शादी है इनकी फैमिली में, तो ये जाएगा। और इसके पेट में बेचैनी, भैया अकेला जाएगा, शादी के मजे लूटेगा, वहां पे और लड़कियां भी आएंगी, और हमारा हुस्न तो अभी थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है, हम मोटापे में दब गया मेरे सारे तीखे नैन नक्श, अभी सनी को कहीं और भाग गई तो फिर हमारा क्या होगा। आई एम सॉरी अगर आज का पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा ही लंबा हो जाए तो आप हाफ हाफ करके देख लेना, कल नहीं बनाऊंगी कुछ भी, बट uh, मैं इसको कट शॉर्ट नहीं करना चाहती। सुबह उठ के सोचो बेड पे इसको ब्रेकफास्ट मिला, कहती फ्रेंड्स ये हमारा ब्रेकफास्ट है, बेटी खाला ऊपर देने आई होगी या रिजा कोई देने आया होगा, दो परांठे नमकीन और दही तो चलो ठीक है, दो परांठे नमकीन, ये इसका ब्रेकफास्ट है। मतलब इतना कैसे कोई खा सकता है, इतना कौन सा डाइजेस्टिव सिस्टम है इनका, कैसा है, क्या खाते हैं ये लोग पता नहीं। फ्रेंड्स देखो ना सनी की सारी अलमारी के कपड़े ऐसे निकल गए, हमने रिजा को बुला लिया इसलिए वो सब ठीक करेगी। अब कहते हैं हम लोग ठीक करेंगे, सनी ठीक करेगा। रिजा वहीं खड़ी है, बेटी खाला झूठे बर्तन बेचारी लेने आई होंगी या सामान और देने आई होंगी या second helping of to another breakfast के जो भी परांठे देने आई होंगी। और यहाँ पे सब इसकी सेवा में ऊपर नीचे ऊपर नीचे गा रहे हैं, भाई ये नीचे नहीं जा सकती क्या, और एक सर्वेंट क्यों नहीं रख लेते, इनको क्यों इतना सर्वेंट की तरह यूज कर रहे हैं। और बेटी खाला हाँ बहुत अच्छा है, अब यहाँ सफाई हो गई, अभी अच्छा लग रहा है रूम। और यहाँ पे सनी अपना बनियान में घूम रहा है, हाँ सनी मसल वसल बना ली है, मसल्स दिख रही है एकदम, दिखाने के लिए खड़ा हुआ है कि देखो बनिया, शर्माहट अलग आ रही है उसके चेहरे पे। लेकिन जो भी है देखो इसकी मसल्स बन चुकी है, इसका जो वर्कआउट कर रहा है ना जो जिम में, वो दिखने लगा है बॉडी पे। अब ये ढंग से खा लेगा, मतलब जो होता है ना डाइट ऑल्सो मैटर्स, तो सिर्फ ऐसा नहीं होता कि जस्ट जिम में जाओ और या कोई भी वर्कआउट करो और खाओ ठूसो कुछ भी तो तुम्हारी बॉडी अच्छी बन जाएगी। तो इसकी तो बॉडी बन रही है भाई हीरो, अब तो भैया भाई साहब को जो है ना साले साहब को टक्कर देने वाला है। सही लगा रहा है, पॉडकास्ट तो तू देखता ही होगा, लगा रहा है, सही दिख रहा है, हैंडसम एकदम स्मार्ट, खुश हो जा। <laughs> मजाक कर रही हूँ, बट हाँ इसको आ, दिख रहा है इसका रिजल्ट।
जो इसने जिम में टाइम लगाया है। फ्रेंड्स ऐसे मत कहो ना, हम भी तो गए थे पंद्रह दिन जिम, हमने भी तो टाइम लगाया है। और यहाँ पे अपना ये सारा जो फ्री का माल लेके बैठी हुई है ना, जो जो भी इसका आता रहता है फ्री में, कोलैब्स में, और ऐसे कचरे की तरह इसने भर रखा है जिसमें ढक्कन भी नहीं लगाए होंगे, सारा टूटा फूटा क्रीम निकल रही है, सब इतना लीपा पोती गंदगी मचा रखे है। सोचो मतलब इस ये कॉस्मेटिक महंगे होते हैं, ऐसे नहीं होते, लेकिन इनके पास ना इतना सरप्लस में आ रहा है और फ्री का आ रहा है मोस्टली, तो इन्हें वो नहीं है, अकल नहीं है सब संभालने की, वो थोड़ा भी कदर नहीं है। जैसा कि कहते हैं रिजा इसमें से छांट लेंगे, ऐसा नहीं कैसा लग रहा है रूम, हाँ बहुत अच्छा लग रहा है। बस इनके पास यही काम है, पहले रूम सड़ा लेंगे फिर उसको साफ कर देंगे। ब्लॉग में और कुछ नहीं मिला तो रूम सफाई करने लग जाएंगे। किसी एक एंगल से आ, मतलब दिखा देंगे रूम जिसमें साफ सुथरा हो, दूसरा एंगल पे दिखाओ वहां पे कचरा भरा होगा, नहीं बस ये हो गया ना हमारा दस मिनट का काम कि हमने रूम सफाई की। फ्रेंड्स देखो हमारे रील बनाने के बहुत सारे काम आ गए थे, तो हमने रिजा को फिर से काम पे लगा दिया और फिर हम तैयार हुए, रिजा ने पर्दे लगाए, लाइट लगाई, और रिजा और रेहान सब बैठे होते हैं उनके साथ जबरदस्ती, ये वाला कॉम्बिनेशन कैसा लग रहा है, ये वाला सूट अच्छा लग रहा है, अगर तुम ये सूट पहनते तो तुम कौन सा दुपट्टा लेते, फिर तुम क्या करते, टाइम पास। फिर इसने कपड़े चेंज किए, कपड़े चेंज करने के बाद पीछे कर्टन्स इसने कह, खुद कहते बेटी खाला और रिजा ने लगवाए ऐसे ऐसे करके फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा सूट का कलर पुराने वाले ब्लू कर्टन से मैच हो रहा था तो फिर कंट्रास्ट नहीं आ रहा था फ्रेंड्स, फिर वो पैसे वो नहीं देते हमें ढंग से फ्रेंड्स। तो इसने सारा काम रिजा और माता जी से, रिजा की माता जी से करवाया। फिर अपनी अम्मी जी को बुला लिया, अम्मी जी भी बहुत अच्छी एक्टिंग करती है आजकल हमारे व्लॉग में फ्रेंड्स, तो इसलिए हम अम्मी के साथ भी एक फोटो खिंचाएंगे और फिर अम्मी को भी फ्री सूट मिलेंगे। हमारे साथ साथ अम्मी को भी बहुत शौक है फ्री का माल बटोरने का, अम्मी आ जाओ। अरे बेटा हमने तो ऐसे घर का सूट पहना है, अरे अम्मी आ जाओ ना, कौन देख रहा है तुम्हारे सूट को, आ जाओ, हाँ फोटो खिंचाने तो आ जाएंगे हम। माता जी भी आ गई भैया, माता जी और दोनों थोड़ा बहनें ही लग रही हैं अभी, थोड़े दिन में बहनें क्या ट्विंस लगने लगेंगी। या नानी का, नानी देखो पौने दस बजे, नानी आपका सॉन्ग ना बहुत अच्छा लगा सबको, आपने लल्ला वाला सॉन्ग गाया था ना, पसंद तो नहीं आया लेकिन सबने लिखा नानी बहुत अच्छी थी नानी, अच्छा थैंक यू थैंक यू नानी, थैंक यू कह दो, हाँ थैंक यू थैंक यू, नानी से थैंक यू करवा लिया भाई। नानी ने सॉन्ग गाया ठीक है, नानी को वसूल लिया तुमने पिछले व्लॉग में, नानी ने अपनी उम्र के हिसाब से अच्छा ही गाया था और इस टाइप की पुरानी औरतों को ये सब गाने वाने आते होते हैं क्योंकि उस जमाने में यही एंटरटेनमेंट होता था, तो इस टाइप की औरतों को मतलब पुरानी औरतों को ये सब गाने गानों का शौक होता है। सनी भाई चल पड़े अपना जिम बॉडी बनाने, भाई हमारा कंपटीशन, मेरी बीवी का कंपटीशन उनकी भाभी जी है और मेरा कंपटीशन है भाभी जी के भाई साहब, आई मीन नॉट भाभी जी के भाई साहब बट मेरी बीवी के भाई साहब। तो जब मैं जनाब जूनियर टू तो बनने चला हूँ, चश्मा लगा के बात करता हूँ, अच्छे अच्छे कपड़े पहनता हूँ और सिर्फ मुझे मसल्स बनानी है तो वह वो करने जा रहा हूँ।
यहाँ पे कहता है कि सबा को ना लाल गोश्त जो भी इसे कहते हैं, मुझे नहीं पता क्या कहते हैं, वो पर्टिकुलर टाइप का मीट खाने का बड़ा मन है। तो फिर मैं उसका ना देखो फ्रेंड आपको सबको पता है उसको आ, वो प्रेग्नेंट है और उसको क्रेविंग बहुत होती है आजकल, उसको हर दो घंटे बाद भूख लगती है, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन उसको लगती है तो हम उसे खिलाएंगे। तो मैं रेस्टोरेंट में जाके बनवाता हूँ, फिर उसको सरप्राइज देंगे, भैया सरप्राइज माफ़ कर दो भैया, हमें सरप्राइज नहीं चाहिए तुम्हारे। और फिर उसका बर्थडे बनता है। रेस्टोरेंट में जाके इतने सारे तेल में इतना सारा प्याज प्यूज डाल के, शुक्र है पूरी रेसिपी नहीं दिखाई वरना सभी लोग बनाने लग जाते। बट एनीवेज मैं फॉरवर्ड कर देती क्योंकि मैं वेजिटेरियन हूँ तो मुझे फॉरवर्ड करना पड़ता, मैं देख देख भी नहीं पाती, कई बार मुझे देखने में भी प्रॉब्लम होती है। तो इसने सब बना बना के घर लेके आया। सबा फल आ गए तुम आ गए, हाँ बेटा मैं तेरे लिए बहुत सरप्राइज आइटम लेके आया। अल्लाह मेरे लिए लाया, हाँ मेरा बर्थडे मंथ चल रहा है ना, अब तुम सोचो पूरे दिसंबर ये पकाएंगे बर्थडे मंथ बर्थडे मंथ के नाम पे। यहाँ पे माता जी, ओ हो हो, माता जी ने ऐसी खुशबू की सूंघ ली है खोलते ही कि माता जी तो इतनी खुश हुई हैं कि नान गोश्त आया है। और माता जी ने तो ऐसा लगा था इतनी खुशी ना अपने पोते को देख के नहीं होती जिन्हें इतने नान गोश्त और खाने को देख के होती है। ऐसे चेहरे पे स्माइल आई, अल्लाह खाने को मिल गया, अब तो बहुत दिनों बाद मिला है इतना अच्छा खाना, तीन दिन बाद खा रहे हैं इतना अच्छा खाना। सबा से तो हम बहुत नाराज हो गए थे, हमें रेस्टोरेंट का फ्री का खाना खिलाने ले लेके गई, उसे पता है हमें तो सिर्फ एक ही शौक है खाने का, सोने का, कपड़े पहनने का, कपड़ों के शौक तो पूरे कर लिए, जो उसने पच्चीस सूट लिए थे वो हमने सब छुपा दिए हैं, इसको क्या ही पता चलेगा, ये तो भुलक्कड़ है वैसे भी, और इसने क्या देना है, मैंने पच्चीस सूट छुपा दिए। अच्छा इसी बात पे आ, एक कमेंट दिखाती हूँ जो आ, मुझे एक मेरी सब्सक्राइबर ने भेजा है, लेकिन वो इसके इंस्टा पे या इसके ब्लॉग पे ही होगा, वहीं से उसने कॉपी करके भेजा है। किसी ने लिखा है कि किसी लड़की ने अपना एड्रेस या फ़ोन नंबर सनी को दिया होगा कि भाई सूट वूट दे दो, और सनी ने उसे कांटेक्ट भी कर लिया है भाई, लेकिन उसके बाद कपड़े नहीं भेजे हैं, वो कांटेक्ट ही कर रहा है। मैं ऐसी लड़कियों से सबसे कहना चाहती हूँ, अपने कॉन्टैक्ट नंबर, अपना एड्रेस किसी को मत भेजो ऐसे, कोई आपको कपड़े नहीं देने वाला, ये सब चालूपंती होती है पैसा कमाने के लिए, ब्लॉग बनाने के लिए, आपको कुछ नहीं मिलने वाला, आपको गलत लोग कांटेक्ट करेंगे, आपको परेशान कर सकते हैं। और ये सनी वनी कोई भी दूध के धुले नहीं है, ये सब मौका परस्त लोग हैं, तो ऐसे चक्करों में ना पड़े। यहाँ पे फिर कहते हैं कि अब ना एक नई प्लेट हमने लॉन्च की है, प्लेटर लॉन्च किया है, और वो दिखाते हैं। तो समीर भाई लेके आते हैं और ये दिखाता है सेवनटीन नाइन्टी नाइन ऑलमोस्ट, मतलब अठारह सौ की, अठारह सौ दो हज़ार मान लो, जीएसटी वीएसटी मिला मिला के दो हज़ार टाइप की प्लेट प्लेटर आता है। अब इस प्लेटर पे इन्होंने जब क्लोजअप करके दिखाया तो इसमें मुझे खाना कम और फूल पत्ते ज़्यादा दिखे भाई। ठीक है, इन्होंने गाजर वाजर के फूल पत्ते से बना रखे थे। और माता जी का, ओए होए होए, माता जी की हंसी का तो ठिकाना ही नहीं। माता जी सोच रहे पूरी थाल मैं ही लपेट जाऊं, इतनी खुशी उन्हें पिछले तीन दिन में मुझे नहीं दिखी। वो बेचारा बच्चा आता है, उसको गोदी में लेते हैं, उसको कट, कटोरे बजा बजा के खिलाते हैं, बॉल फेंक फेंक के, लेकिन माता जी के चेहरे पे ना ओरिजिनल हंसी नहीं आती। ये हंसी सिर्फ माता जी को मिलती है खाना देख के। तो माता जी के खाने पे जो राल टपकी है ना, ऐसे टपक टपक के गिर रही है कि भैया थाली दूर कर दो कि थाली में गंदगी ना मच जाए। तो माता जी का तो देखने लायक फेस था बिल्कुल। यहाँ पे इसने जब सनी ने दिखाया कि प्लेटर, उसमें ग्यारह बजे थे, ग्यारह बजे प्लेटर अपना इंट्रोड्यूस कर रहा है फूल पत्ती वाला, जिसमें इन्होंने ये फूल पत्तियां ज़्यादा डाल रखी है। भैया मेरे को तो है कि ये फूल पत्तियां हटाओ अपनी, हटा के लेके जाओ, खाना दो। और ये खाना मेरे ख्याल से आ, चार जने जैसे बोल रहे हैं ना, चार जनों के हिसाब से, चार बंदों के हिसाब से, चार आदमियों के हिसाब से कम है। आप लोग बता देना, मुझे तो कम लग रहा है। बड़ा जो शोर से बोल रहे भैया चार जनों के चार जने खा सकते हैं। भाई चार जने नहीं, तेरी बीवी अकेली खा जाए, माता जी अकेले निपटा दे इसे। ये तेरी बीवी तो अकेले एक घंटे में खा जाए, उसके बाद दो घंटे बाद फिर से डकार मार के बोले कि सनी भूख लगी है, क्रेविंग हो रही है, रिजा कुछ ला दो खाने के लिए, एप्पल ला दो, जूस ला दो। तो ये खाना तुम बाहर वालों को चार जनों के लिए बेच रहे हो। यहाँ पे सनी जैसे हटाता है, अरे हमें तो लगा था खाने के लिए, तुम तो ले जा रहे हो, हम तो अभी निपटा देंगे। अरे नहीं बेटू, तुम्हारे लिए तो लाया हूँ, मुझे पता है तुम लोग खाओगे। और ये बैठ जाते हैं रात के ग्यारह बजे इतना सारा मटन और ये पूरा थाल लेके, और इसमें तेल भरा हुआ है, आपने देखा ही था कितना सारा तेल डाल के उन्होंने बनाया था। और ये बैठ के सारे खा रहे हैं रात के ग्यारह बजे। वो तो महारानी जी ऊपर बैठे हैं, वो तो जमीन पे बैठ नहीं सकती, उसे तो अलाउड नहीं है, ठीक है। और बेटी खाला जिनके घुटनों में दर्द है वो जमीन पे बैठेंगी, अब उनको तो जमीन भी नस, मतलब कारपेट भी नसीब नहीं हो रहा, वो तो सीधा जमीन पे बैठेंगी क्योंकि अम्मा जी इतना आधे से ज़्यादा कारपेट घेर के बैठी हुई हैं। और नानी जी बेचारी सुकड़ी हुई कहीं भी जगह मिली बैठ गई। ये अपना इतना तेल भरा रात के ग्यारह बजे, जो बेटी खाला बेचारी थोड़ी बहुत पतली लग भी रही थी ना, उनकी भी हेल्थ खराब कर दी। सनी लाट साहब जी वो तो भैया जमाई राजा है, कभी कभी जमाई राजा बन जाता है, कभी कभी नौकर भी बन जाता है, वो भी जमीन पे नहीं बैठा है, वो तो लाट साहब पे बैठा है। और सबका रिव्यू, सबा हम फ्री में खिला रहे हैं तो सबका रिव्यू भी लेंगे, रेहान तुम बताओ, नानी तुम बताओ, अम्मी तुम बताओ, अरे वैसा नहीं है माता जैसा, इसमें तो ज्यादा अच्छा लगता है। सनी अरे भैया वो कढ़ाई अलग होती है, तेल अलग होता है, गोश्त अलग होता है, ये होता है। नहीं सनी तुमने अच्छे से प्यार नहीं करते तुम हमसे। अब मैं तो ये देख रही थी इनके यहाँ एक और प्लेट आ गई भाई, ये कहाँ से निकाली उन्होंने प्लेट? तो तुम्हारी ब्लू वाली होती थी तीन, अभी एक और चौथी प्लेट कहीं से ढूंढ के निकाली है। ये करोड़ोपति बन जाए लेकिन इनके घर में एक अच्छे से डिनर सेट नहीं होता। ये मेलामाइन की प्लेट्स यूज कर रहे हैं, यानी कि स्टील की, स्टेनलेस स्टील के अच्छे बर्तन यूज करें। चार हजार रुपये का खाना वहाँ खा के फ्री में आ गए, मतलब नहीं तो पैसे दे के भी खा के आते कई बार। दो हजार ये प्लेट निपटा गए, लेकिन ये नहीं कि दो हजार रुपये जाके स्टील की प्लेटें ले ले, दो हजार में आ जाएंगी छः सात प्लेटें तो। लेकिन ना इन्हें अकल नहीं है ना, एजुकेशन इंपॉर्टेंट नहीं है इनके लिए कुछ भी। रिजा वहाँ किचन में लगी पड़ी थी कुछ तो काम करने में। रिजा तुम क्या कर रही हो, आ जाओ यहाँ पे, ना लोग कहेंगे तुमसे बहुत काम करवाते हैं, हमारे ब्लॉग में ज्यादा मत काम करा करो।
फ्रेंड्स हम ऊपर आ गए, थक गए थे फ्रेंड्स, हमने ना अपना रोज वाटर छिड़क लिया और वो ना सिर्फ बॉडी पे भी, फेस पे नहीं छिड़कते, उसको बॉडी पे भी छिड़क सकते हैं। फ्रेंड्स हमने पूरी बॉडी पे भी छिड़क लिया, हम फ्रेश हो गए हैं फ्रेंड्स। देखो हम लग रहे हैं ना एकदम फ्रेश। हम इंतजार कर रहे हैं सनी का। रिजा बैठी है किनारे पे, हम दिखाएंगे नहीं। अगले दिन सुबह उठते ही फिर पहुंच गई। फ्रेंड्स अभी चार बजे हैं, पीछे विंडो में देखो, विंडो में नहीं पीछे वॉल पे देखो, चार बजे हैं और हम आ गए हैं नीचे देखो, और पूरा घर फैला पड़ा। अभी रिजा आके ठीक करेगी फ्रेंड्स। और अभी पता है रिजा का बर्थडे मंथ चल रहा है तो हम उसको सरप्राइज कर देते हैं फ्रेंड्स। हम ना उसकी बहन है, हम उसका केयर तो करते नहीं, तो हमने ऐसे बुके मंगा दिया रोजेस का और दो कप मंगा दिए। इसने लिटरली थोड़ा सा, थोड़े से रोजेस मंगाए थे और कप मंगाए थे। भाई तुम उसके बहन हो ना, उसका ख्याल रखते हो, तो उसके लिए बेड खरीद दो, उसके लिए ढंग के कपड़े खरीद दो, उसको थोड़ी प्राइवेसी दे दो एज अ गिफ्ट, उसको थोड़ा सा सुख चैन दे दो एज अ गिफ्ट, उसको थोड़ा सा टाइम पे सोने को दे दो एज अ गिफ्ट, उसको एक बेड दे दो, बेडिंग दे दो, उसको ब्लैंकेट्स वगैरह दे दो ढंग से एज अ गिफ्ट, वो दे दो। ये मग और ये फ्लावर जो पब्लिक को दिखाने के लिए दे रहे हो ना, वो मत दो, उसको उन सब की जरूरत नहीं है। ये मुझे पहले बोलना चाहिए था स्टार्टिंग में, ताकि और लोग सुनते, क्योंकि लास्ट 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 तक आते आते कई लोग व्यूअर्स चले जाते हैं छोड़ के ब्लॉग। तो उसको अगर देना है ना गिफ्ट, तो ये सारी चीजें दो। सोने के लिए ढंग की जगह, प्राइवेसी, ताकि वो पढ़ सके, अपना काम कर सके, उसको सोने का ढंग से टाइम दो, उसको एक फ्रीडम दो थोड़ी सी, ताकि वो बाहर जाके फ्रेंड्स बना सके, किसी और से बात कर सके, उसको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आने दो, वो सब दो। ये नहीं फूल मंगा दिए जी, हमने पत्ते मंगा दिए जी, हमने उसको बर्गर ठुसवा दिया और हमने उसको आ, दो मग ला दिए जो हमारे घर पाँच सौ मग ऑलरेडी पड़े हैं, और वो दो मग हम उसको बोलेंगे रिजा खोल के दिखाओ, और फिर उसको वापस पैक कर दो, अभी किसी और को गिफ्ट कर देना। तो ये था इसका ब्लॉग। और अब इसको कल सरप्राइज देंगे हम रिजा। अब रिजा इन सबको एक एक करके खोलेगी, आधे आधे सेंटेंस बाद खे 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 करके हंसेगी, और सालपी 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 आपने बहुत अच्छा किया सालपी, और फिर कैसे लगे कप, कैसे लगे मांगे, कैसे लगे ये, और एक केक काटेंगे। ओ माय गॉड। तो अब ये देखना बाकी है कल के ब्लॉग में। तो चलिए थोड़ा लंबा हो गया, बट uh, बने रहिए and have a great day, बताना कैसा रहा। और जैसे आजकल ये बिल्कुल नहीं बोलती कि कमेंट करना, फ्रेंड्स से सब्सक्राइब और लाइक करना, लेकिन मैं बोल रही हूँ कमेंट भी करना, मुझे भी और उसे भी। चलिए bye bye, have a great day.